नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आप सभी को पता है कि कल उत्तर कुंजी UPTET की ऑफिशियल आंसर की जारी हो चुकी है। आप सभी ने अपने मार्क्स मिला लिए होंगे। आप सभी को पहले से ही बधाई। जो लोग पास कर चुके हैं उनको बहुत बहुत बधाइयाँ। जो पास नहीं कर पाए हैं उनको फिर से कहूँगा कि आपके लिए एक फिर से एक आईना है, उसको देखिए, समझिए और ये जानिए कि आपने कहाँ गड़बड़ करी है। जो लोग 110 प्लस नंबर लेके आए हैं उनको अलग से स्पेशल बधाई, क्योंकि जितने नंबर आप UPTET में स्कोर करते हैं, मान के चलिए प्लस फाइव प्लस या फिर माइनस फाइव आपका supertet का स्कोर जाता है। मेहनत आप बढ़ा देंगे तो प्लस फाइव हो जाएंगे और मेहनत आप घटा देंगे तो माइनस फाइव। तो उन सभी को स्पेशल बधाई, क्योंकि आप लोग भावी शिक्षक हो सकते हैं। जो 110 के आसपास रह गए हैं उनके लिए एक छोटी सी चेतावनी है कि आपको थोड़ी मेहनत अभी और डालनी है, थोड़ी मेहनत और, और डाल देंगे तो आप अपनी सीट पक्की कर ले जाएंगे। चलिए फिलहाल देखते हैं कि आज पेपर कटिंग में क्या दिया गया है, इसको पहले पढ़ लेते हैं। तो उत्तर कुंजी जारी, पहली फरवरी तक करें आपत्ति। तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा की उत्तर कुंजी वेबसाइट www.updli.gov.in पर गुरुवार को जारी कर दी गई है। सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी के अनुसार अभ्यर्थी 28 जनवरी से 1 फरवरी तक वेबसाइट पर ऑनलाइन आपत्ति कर सकते हैं। इसके लिए प्रति पृष्ठ पाँच सौ रुपये देने होंगे। विषय विशेषज्ञों द्वारा आपत्ति सही पाए जाने पर अभ्यर्थी की फीस की राशि वापस कर दी जाएगी। विषय विशेषज्ञों की रिपोर्ट के आधार पर संशोधित की गई उत्तरमाला के सापेक्ष किसी प्रश्न पर आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी। इसका अर्थ यह है कि जो उत्तरमाला दोबारा आने वाली है, संशोधित उत्तरमाला कह लीजिए, अंतिम उत्तरमाला कह लीजिए, उस पर फिर पीएनपी कोई आपत्ति स्वीकार नहीं करेगा। आपको उसी उत्तर कुंजी को अंतिम उत्तर कुंजी मानना होगा। हालांकि आपके पास एक तरीका और होता है, अगर आपको लगता है कि कहीं विभाग पीएनपी सही उत्तर कुंजी नहीं जारी कर रहा है आपके आ, सोच के अकॉर्डिंग या जो आपने आपत्ति दी है, तो आप कोर्ट फिर जा सकते हैं, लेकिन पीएनपी द्वारा फिर इस पर कोई भी अब उसके बाद आपत्तियां नहीं ली जाएंगी। ऑनलाइन आपत्ति दर्ज कराने में किसी भी प्रकार के साक्ष्य अभिलेख वेबसाइट पर अपलोड नहीं किए जाएंगे। अभ्यर्थी साक्ष्य के रूप में बुक रेफरेंस का नाम एवं संदर्भित पृष्ठ संख्या प्रश्न के सामने रिमार्क विकल्प पर अंकित कर सकते हैं। मतलब प्रति प्रश्न के हिसाब से आगे रिमार्क का एक ऑप्शन होगा, उसमें आपको बुक का नाम और आपको पेज नंबर सब लिखना होगा। कोई भी आपको डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है। निस्तारण 21 फरवरी तक करते हुए 23 फरवरी को अंतिम उत्तर कुंजी जारी की जाएगी और 25 फरवरी तक परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। तो ये रहा पूरा मामला कि कैसे उत्तर कुंजी जारी हुई है और अब आप उसमें कैसे अपने आ, जो आपको प्रश्न लगते हैं, जिन पर आपको लगता है कि आपत्तिजनक है, उस पर किस प्रकार से आप अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं।
एक जो बात जो लोग पेपर आने के बाद ही कह रहे थे <clears throat> वो बात फिर से सामने आ चुकी है और वो दिया भी हुआ है कि नहीं दूर हुई आँखों की किरकिरी। देखिए मतलब क्या है, तो UPTET की अंतिम उत्तर कुंजी, अनंतिम उत्तर कुंजी से भी आंखों की किरकिरी दूर नहीं हुई है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से गुरुवार को जारी उत्तर कुंजी में प्रारंभिक स्तर की परीक्षा के बुकलेट बी में हिंदी विषय के प्रश्न संख्या 50 में पूछा था, आंख की किरकिरी होना का अर्थ क्या है। <clears throat> इसके चार विकल्प थे, अप्रिय लगना, धोखा देना, कष्टदायक होना और बहुत प्रिय होना। अंतिम उत्तर कुंजी में सही जवाब अप्रिय लगना माना गया है। मज़े की बात यह है कि सवाल 2017 की टेट भी पूछा गया था। उस समय अभ्यर्थी ने विकल्प पर आपत्ति की थी। मामला हाईकोर्ट में गया था। दोनों उत्तर प्रिय लगना और कष्टदायक होना सही माना गए थे। ऐसे में साफ हो गया है कि 21 की टीईटी में पूछे गए इस प्रश्न पर फिर आपत्ति होना तय है। तो वही कहना है कि बहुत से लोगों से सुनना आ रहा है कि कम से कम 6 से 7 ऐसे प्रश्न हैं जिन पर आपत्ति होना 100% तय है और ये भी तय है कि उसमें या तो कॉमन नंबर मिलना या फिर कोई दो सही उत्तर को मानते हुए नई उत्तर कुंजी जारी होना लगभग तय है। हालांकि कुछ छात्र पहले ही कोर्ट जा चुके हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल कोर्ट जाने का मतलब नहीं है, क्योंकि जब तक अंतिम उत्तर कुंजी नहीं आती है, पीएनपी का इस पे क्या रुख है वो क्लियर नहीं होता है, तब तक कोर्ट जाना बेवकूफ़ी है। और कोर्ट भी इसको बिल्कुल दरकिनार कर देगी, क्योंकि जब तक पीएनपी या फिर विभाग अपना पूरा कार्य समाप्त ना कर ले उसके पहले आप कोर्ट जाएंगे तो कोर्ट भी आपको ज़्यादा तवज्जो नहीं देगा। देखने की बात होती है कि अब नई उत्तर कुंजी जो आने वाली है उसमें क्या-क्या बवाल होते हैं, क्योंकि यूपी के कोई भी केस, यूपी की कोई भी भर्ती या कोई परीक्षा अगर कोर्ट ना पहुंचे तो शायद मज़े नहीं आते हैं। चलिए जो भी जैसा होगा सबसे पहले आपको इस चैनल के द्वारा मिल जाएगा, तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाना, क्योंकि सबसे पहले जानकारी आपके पास पहुंचे इसलिए ये कार्य बहुत ज़रूरी है। Thank you and have a nice day.